मेरे प्रियस नहीजन, आज से एक साल पहले भारतिय लोकतंत्र के इतिहास में एक नया स्वर्निम अध्याय जुड़ा। देश में दसकों बाद पूर्ण बहुमत की किसी सरकार को लगातार दूसरी बार जनताने जिम्मेदारी सौपी थी। इस अध्याय को रचने में आपकी बहुत बड़ी भूमी का रही है। ऐसे मैं आज का यह दिन मेरे लिए अवसर है आपको नमन करने का भारत और भारतिय लोकतंत्र के प्रति आपकी इस निष्ठा को प्रणाम करने का। यदि सामान्य स्थिती होती ही तो मुझे आपके बीच आकर आपके दर्शन का सोभागी मिलता। लेकिन वैश्विक महमारी कोरोना की वज़े से जो परिस्थितियां बनी हैं उन परिस्थितियों में इस पत्र के द्वारा आपके चरणों में प्रणाम करने और आपका आशिरवार लेने आया हूँ। बीते वर्ष में आपके सने सुभाशिष और आपके सक्रिय सयोग ने मुझे निरन तर एक नई उर्जा नई प्रेरणा दी है। इस दोरान आपने लोक तंत्र की जिस सामोईक शक्त के दर्शन कराए वह आज पूरे विश्व के लिए एक मिसाल बन चुकी है। छे साल पहले वर्ष 2014 में आपने देश की जनता ने देश में एक बड़े परिवर्तन के लिए बोट किया था। देश की नीती और रीती बदलने के लिए बोट किया था। उन पांच वर्षों में देश ने व्यवस्ताओं को जड़ता और प्रस्टाचार के दलदल से बहार निकलते हुए देखा है। उन पांच वर्षों में देश ने अंतियोदे की भावना के साथ गरीबों का जीवन आसान बनाने के लिए गवर्नेंस को परिवर्तित होते देखा है। उस कारकाल में जहां विश्व में भारत की आन बान शान बढ़ी वही हमारे गरीबों के बैंक खाते खोल कर उन्हें मुक्त गैस कनेक्शन देकर मुक्त बिजरी कनेक्शन देकर साउचालाई बनवा कर घर बनवा कर गरीब की गरीमा भी बढ़ाई। उस कारकाल में जहां सर्जिकल स्ट्राइक हुई, एर स्ट्राइक हुई, वहीं हमने वन रैंक, वन पैंशन, वन नेशन, वन टैक्स, जी एस्टी, किसानों की MSP की बर्सों पुरानी मांगों को भी पूरा करने का काम किया वह कारकाल देश की अनेकों आवशक्ताओं की पूर्ति के लिए समर्फित रहा वर्थ 2019 में, पिछले वर्ष, आपका आशिरवात, देश की जनता का आशिरवात, देश के बड़े सपनों के लिए था आशा आखांग्शाओं की पूर्ति के लिए था और इस एक साल में लिए गए सारे फैसले इनी बड़े सपनों की उडान है, आज जन जन से जुड़ी, जन मन की जन शक्ती, राश्ट्र सक्ती की चेतना को प्रजवलित कर रही है गत एक वर्ष में देश ने सतत नए स्वपन देखे, नए संकल्प लिए और इन संकल्पों को सिद्ध करने के लिए निरंतर निर्णे लेकर कदम भी बढ़ाए भारत की इस एतिहासी यात्रा में देश के हर कोने से हर समाज, हर वर्ग और हर व्यक्ति ने बख खुबी अपना दाईत्व निभाया है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास इस मंत्र को लेकर आज देश सामाजिक हो या आर्थिक, वैश्विक हो या आंत्रिक, हर दिशा में आगे बढ़ रहा है प्रियस नेही जन, बिते एक वर्ष में कुछ महत्वपूर नेड़े जादा चर्चा में रहे और इस वजह से इन उपलब्धियों का स्मृति में रहना भी स्वाभावीक है राष्ट्य एकता अखंडता के लिए आर्टिकल 370 की बात हो सदियोग पुराने संगर्ष के सुखत परणाम राम मंदिन निर्मान की भात हो आधुनिक समाज ववस्था में रुकावट बना ट्रीपल तलाक हो या फिर भारत की करुणा का प्रतीक नागरिकता संसोधन कानून हो ये सारी उपलदिया आप सभी को स्मरण है एक के बाद एक हुए इन अइतिहासिक निर्णों के बीच अनेक फैसले अनेक बरलाओ ऐसे भी हैं जिनोंने भारत की विकास यात्रा को नई गती दी है नई लक्ष दिये हैं लोगों की अपेक्षाओं को पूरा किया है चीफ अफ डिफेंस स्टाप के पद के गठन ने जहां सेनाओं में समनवय को भड़ाया है वहीं मीशन गगणियान के लिए भी भारत ने अपनी तैयारियां तेज कर दी है इस दौरान गरीबों को, किसानों को, महिलाओं, युवाओं को ससक्त करना हमारी प्रात्विक्त आ रही है अब प्येम किसान सम्मान निधी के दायरे में देश का प्रतेक किसान आ चुका है बीते एक वर्ष में इस योजना के तहट करीब करीब 10 करोड किसानों के खातों में 72,000 करोड रुपे से अधिक राशी जमा कराई गई है देश के पंदरा करोड से अधिक ग्रामिन घरों में पीने का शुद्ध पानी पाईप से मिले इसके लिए जल जीवन मिशन शुरू किया गया है हमारे पचास करोड से अधिक के पशुधन के बहतर स्वास के लिए मुप्त टीका करण का भहुत बड़ा भिहान भी चड़ाये जा रहा है देश के इतिहास में यह भी पहली बार हुआ है जब किसान, खेत मद्दूर, छोटे दुकानदार, छोटे विपारी और असंगडिक शेत्र के स्रमिक साथियों सभी के लिए 60 वर्स की आयू के बाद 3,000 रुपिये की नियमित मासिक पेंशन की सुविधा सुनिस्चित हुई है मच्वारों की सहुलियत बढ़ाने के लिए, उनको मिलने वाली सुविधाएं बढ़ाने और ब्लू एकोनामी को मजबूत करने के लिए विशेष योजनाओं के साथ-साथ अलग से विभाग भी बनाया गया है इसी तरह व्यापारियों की समस्याओं के समय पर समाधान के लिए व्यापारी कल्यान बोड के निर्मान का निर्णे लिया गया है स्वयम सहायता समूहों से जुड़ी लगबग साथ करोड बहनों को भी अब ज्यादा वित्य सहायता दी जा रही है हाल में ही स्वयम सहायता समूहों के लिए बिना गारंटी के रण को दस लाग से बढ़ा कर दो गुना यानि बिस लाग कर दिया गया है आदिवासी बच्चों की शिक्षा को ध्यान में रखते हुए देश में 450 से ज़्यादा नए एक लब्वे मॉडल रसिडेंशल स्कूलों के निर्मान का अभियान शुरू किया गया है सामान्य जन के हिद से जुड़े बहतर कानून बने इसके लिए भी बीते वर्ष में तेज गती से कार्य हुआ है हमारी संसद ने अपने कामकाज से दसको पुराना रेकॉर्ड तोड़ दिया है इसी का परणाम है कि चाहे कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट हो, चिटफन कानून में समसोधन हो, दिव्यांगों, महलाओं और बच्चों को अधिक सुरक्षा देने वाले कानून हो, ये सब तेजी से बन पाए है सरकार की नीतियां और निर्णयों की वजह से शहरों और गाउं के बीच जो खाई हैं वो कम हो रही है पहली बार ऐसा हुआ है जब गाउं में इंटरनेट का इस्तमाल करने वालों की संख्या, शहर में इंटरनेट इस्तमाल करने वालों से दस प्रतिशत जादा हो गई है, देश हित में किये गए इस तरह के एतियासिक कारियों और निर्णों की सुची बहुत लंबी है इस पत्र में सभी को वित्तार से बता पाना संभव नहीं, लेकिन मैं इतना अवश्य कहूँगा कि एक साल के कारकाल के प्रते एक दिन 24 सो घंटे पूरी सजक्ता से काम हुआ है, समवेदन सिल्ता से काम हुआ है, निर्णे लिये गए है प्रियस नही जन, देश वास्यों की आशाओं, आकांशाओं की पूर्ती करते हुए, हम तेज गती से आगे बढ़ी रहे थे, कि कोरोना वैश्विक महामारी ने भारत को भी घेर लिया। एक और जहां अत्याधुनिक स्वास्त सेवाओं और विशाल अर्थ ववस्ता वाली विश्व की बड़ी-बड़ी माशक्तियां हैं, वहीं दूसरी और इतनी बड़ी आबादी और अनेक चुनोतियों से घेरा हमारा भारत है। कई लोगों ने आशंका जताई थी कि जब कोरोना भारत पर हमला करेगा, तो भारत पूरी दुनिया के लिए संकट बन जाएगा। लेकिन आज सभी देश्वास्यों ने भारत को देखने का नजरिया बदल कर रख दिया है। आपने यह सिद्ध करके दिखाया है कि विश्व के सामर्थवान और संपन्य देशों की तुन्नाबे भी भारत बासियों का सामुई सामर्थ और ख्षमता अभुत्पुर्वा है। ताली थाली बजाने और दिया जलाने से लेकर भारत की सेनाओं द्वारा कोरोना वार्यस का सम्मान हो जनता कर्फ्यू या देश्वापी लॉकडाउन के दोरान नियमों का निष्ठा से पालन हो हर अवसर पर आपने ये दिखाया है कि एक भारत ही स्रेश्ट भारत की गारंटी है निश्चित तोर पर इतने बड़े संकट में कोई ये दावा नहीं कर सकता कि किसी को कोई तकलीफ और असुविदा ना हुई हो हमारे स्रमिक साथी, प्रवासी मजदूर भाई बहन, छोटे-छोटे उद्योगों में काम करने वाले कारीकर, पट्री पर सामान बेचने वाले, रेडी ठेला लगाने वाले, हमारे दुकांदार भाई बहन, लगूद्यमी, ऐसे साथियों ने असिमित कष्ट सहा है इनकी परेशानिया दूर करने के लिए सभी मिलकर प्रयास कर रहे हैं, लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है, कि जीवन में हो रही असुविधा, जीवन पर आफ़त में न बदल जाए इसके लिए प्रतेग भारतिय के लिए प्रतेग दिशान निर्देश का पानन करना बहुत आवश्चक है, जैसे अभी तक हमने धैरिय और जिवर्ता को बनाए रखा है, वैसे ही उसे आगे भी बनाए रखना है एक बना कारण है कि भारत आज अन्य देशों की तुलना में जादा समली हुई इस्तिति में है ये लड़ाई लंबी है लेकिन हम विजय पत पर चल पड़े हैं और विजय होना हम सबका सामोहिक संकल्प है अभी पस्चिम मंगाल और ओडिसा में आये अमफान चक्रवात के दवरान जिस होसले के साथ वहां के लोगों ने स्थितियों का मुकाबला किया चक्रवात से होने वाले नुक्षान को कम किया वह भी हम सभी के लिए एक बड़ी प्रेरणा है प्रियस नही जन इन परिश्थितियों में आज यह चर्चा भी बहुत व्यापक है कि भारत समेत तमाम देशों की अर्थ व्यवस्थाएं कैसे उबरेंगी लेकिन दूसरी और यह विश्वास भी है कि जैसे भारत ने अपनी एक जुड़ता से कोरोना के खिलाब लड़ाई में पूरी दुनिया को अचम्बित किया है वैसे ही आर्थिक शेत्र में भी हम नई मिसाल कायम करेंगे 130 करोर भारतिय अपने सामर्थ से आर्थिक शेत्र में भी विश्व को चकीती नहीं बलकि प्रेरिद भी कर सकते हैं आज समय की मांग है कि हमें अपने पैरों पर खड़ा होना ही होगा अपने बल्बूते पर चलना ही होगा और इसके लिए एक ही मार्ग है आत्म निर्भर भारत अभी हाल में आत्म निर्भर भारत अभियान के लिए दिया गया 20 लाग करोड रुपिय का पकेच इसी दिशा में उठाया गया एक बड़ा कदम है यह अभियान हर एक देशवासी के लिए हमारे किसान, हमारे स्रमीक, हमारे लगू उद्यमी, हमारे स्टार्ट अप से जुड़े नवजवान सभी के लिए नए अवसरों का दौर लेकर आएगा भारतियों के पसीने से, परिश्रम से और उनकी प्रतिभा से बने लोकल उत्पादों के दम पर भारत आयात पर अपनी निर्भरता कम करेगा और आत्म निर्भरता की और आगे बढ़ेगा प्रियस नहीजन, बीते छे वर्सों की इस यात्रा में, आपने निरंतर मुझ पर आशिरवात बनाये रखा है अपना प्रेम बढ़ाया है, आपके आशिरवात की सक्ति से ही देश पिछले एक साल में अईत्यासिक निर्णयों और विकास की अभुत्पुर्व गति के साथ आगे बढ़ा है लेकिन फिर भी मुझे पता है कि अब भी बहुत कुछ करना बाकी है देश के सामने चुनवतियां अनेक हैं, समस्यां अनेक हैं, मैं दिन रात प्रयास कर रहा हूँ मुझ में कमी हो सकती है, लेकिन देश में कोई कमी नहीं है और इसलिए मेरा विश्वास स्वयम से ज़्यादा आप पर है, आपकी शक्ति, आपके सामर्थ पर है मेरे संकल्प की उर्जाब आप ही है, आपका समर्थन, आपका आशिर्वाद, आपका स्ने ही है बैश्विक महामारी के कारण, यह संकट की गड़ी तो है ही, लेकिन हम देश वास्यों के लिए यह संकल्प की गड़ी भी है हमें यह हमेशा याद रखना है कि 130 करोड भारतियों का वर्तमान और भविश कोई आपदा या कोई विपत्ती तैं नहीं कर सकती हम अपना वर्तमान भी खुद तै करेंगे और अपना भविश भी हम आगे बढ़ेंगे, हम प्रगधी पत पर दोड़ेंगे, हम विजय होंगे हमारे यहां कहा गया है कृतम में दक्षणे हस्ते, जयो में सब्व्य आहिता यानि हमारे एक हाथ में कर्मा और कर्तव्य है, तो दूसरे हाथ में सफलता सुनिश्चित है देश की निरंतर सफलता की इसी कामना के साथ मैं आपको पुनह नमन करता हूँ आपको और आपके परिवार को मेरी हारदिक्षु कामना है स्फस्त रहिए, सुरक्षित रहिए, जागरुत रहिए, जागरुक रखिए बहुत बहुत धन्यवाद